नमस्कार दोस्तों आपका सौगत है बोकरे बंदू लाइट्स यूट्यूब चैनल में तो आज हम सीखेंगे शार्पी लाइट की एड्रेसिंग कैसी करें और वो भी पूरी जानकारी के साथ वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता हूँ कि जो कोई हमारे चैनल पे नए है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाए क्योंकि हमारे नए वीडियो की नोटिपिकेशन आपको मिलती रहे अब वीडियो शुरू करके शार्पी के एड्रेसिंग की पूरी जानकार लेते हमारी चार शार्पी अब और्टो मोड़ पे शुरूरे पहले मैं आपको वाइर कनेक्शन दिखाता हूँ यह पहली वायर हमने DMX के आउट से शार्पी के इन में लगाईए अभी दूसरी वायर शार्पी के इन में लगाओ दूसरे चारफी के आउट में लगा और इसे चार। चारफी को लुपिंग कर दो चलो, पहले चारफी के सेटिंग में देम Exactly कर दो और अपना आड्रेसिंग है और जरो जरो बनी रहने दो दूसरे चारफी को आड्रेसिंग करते समय आपको मालूम होना बहुत जरूरी है कि हमारी शर्पी कितने चैनल की है मेरी शर्पी 16 चैनल की है आपको अपनी शर्पी कितने चैनल की है देखने के लिए मैंने पहले वीडियो में बता है कि चैनल कैसे देखते है तो आप मेरी पहले वीडियो देख सकते है और उप पता कर सकते है पहले तो अटो को DMX करो उसके बाद DMX आड्रेस में पहले शारपी में 1-16 चैनल गए तो दूसरे शारपी को आड्रेसिंग होगा 17 नमबर तो इधर 17 नमबर करो अब तिसरे शारपी में वाटो को DMX करो पहले तो DMX आड्रेस में 17 प्लस 16 करो 33 आएगा ओके करो अब हम आपको पाइलेट में आड्रेसिंग करके दिखाएंगे और शारपी शुरू करेंगे तो पहले पाइलिक शुरू करते हैं ओके सेटप पे क्लिक करके फिक्स्चर पैच पे जाएंगे एक नमबर हमारी पहली शारपी अपनी सेटप का नाम यहाँ पर का से एक नमबर शारपी सोला चैनल दूसरी शारपी सेटप का नाम 17-32 तीसरी शारपी सेटप का नाम 33-48 शोला चैनल दूसरी शारपी सेटप का नाम 49-64 सेटप पे क्लिक करो हमारा एड्रेसिंग हो गया सेव हो गया अब आपको मैं शारपी पैलेट से शुरू करके दिखाता हूँ सेटप पे क्लिक करने के बाद फिक्स्चर पे क्लिक करो हमारी चार शारपी है इसलिए एक, दो, तिन, चार चार बटन आउन करो डीमर उटाओ, फ्लैश उटाओ तो पहले मास्टर उटाओ लैट शुरू हो जाएगी कलर चेंज कर सकते हो फोकस कर सकते हो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक वीडियो को लाइक करो, शेर करो, सब्सक्राइब करो कर दो